नमस्कार, मैं प्रिया। आज 28 फरवरी। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Dr. Rajendra Prasad केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय RPCAU ने निकाली रिक्तियां। बीती शाम तक यूक्रेन में फंसे Bihar के इतने छात्र छात्राएं पहुंचे patna. शराबबंदी की सफलता पर NitishKumar को भी था संदेह। राष्ट्रीय बॉल बैडमिंटन में Bihar की बालिका टीम पहुंची क्वार्टर फाइनल में। Bihar में मिले कोविड-19 के 60 से कम मामले। अब चले बढ़ते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Dr. Rajendra Prasad केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय RPCAU ने निकाली रिक्तियां। Dr. Rajendra Prasad केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय ने प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर, सहायक प्रोफेसर के कुल मिलाकर 72 पद पर आवेदन की मांग की है। वहीं शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास UGC net के साथ ही प्रासंगिक विषय में 55% या फिर PhD के साथ मास्टर्स डिग्री या समकक्ष परीक्षा पास और शिक्षण और अनुसंधान के क्षेत्र में कार्य करने का अनुभव होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख 21 मार्च 2022 तक आधिकारिक वेबसाइट www.rpcau.ac.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए URL से जाकर ले सकते हैं। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे Nikhil Kumar की। Nikhil Kumar भारत के केरल राज्य के पूर्व राज्यपाल हैं। भारत के राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने उन्हें नागालैंड के राज्यपाल के पद से स्थानांतरित करके केरल का राज्यपाल नियुक्त किया था। वो औरंगाबाद Bihar के रहने वाले हैं और वहां से सांसद रह चुके हैं। Nikhil Kumar भारतीय पुलिस सेवा के 1963 बैच के अधिकारी भी रहे हैं। वो दिल्ली के पुलिस आयुक्त, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के निदेशक, भारत तिब्बत सीमा पुलिस और सीमा सुरक्षा बल में निदेशक रहने के अलावा भारत सरकार के गृह मंत्रालय में विशेष सचिव भी रह चुके हैं। सेवानिवृत्ति के उपरांत उन्हें राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद का सलाहकार भी बनाया गया था। बाद में वो राजनीति में आए और औरंगाबाद से कांग्रेस के टिकट पर सांसद बने। बीती शाम तक यूक्रेन में फंसे Bihar के इतने छात्र छात्राएं पहुंचे patna. यूक्रेन में फंसे Bihar के छात्रों का तीसरा जत्था रविवार शाम को patna एयरपोर्ट पहुंच गया। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार दिल्ली से गोवा की फ्लाइट से कुल 11 छात्र को patna लाया गया है। एयरपोर्ट पहुंचने के बाद उनके परिजनों ने उन्हें रिसीव किया था और अपने बच्चों को सही सलामत देखकर सबने राहत की सांस ली। इससे पहले दो जत्था Bihar आ चुका है। दिल्ली और मुंबई से Bihar तक उनके आने का खर्चा राज्य सरकार उठा रही है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि बीती शाम 3 बजे तक 11 छात्र को लेकर गो एयर फ्लाइट दिल्ली से patna पहुंची थी। patna पहुंचते ही छात्र छात्राओं उनके परिजन एक दूसरे से मिलते हुए नजर आए। Bihar के स्कूल में बच्चों को परोसा जाएगा गर्म भोजन।
आज से Bihar के सभी 70,333 प्रारंभिक विद्यालयों में 1 करोड़ 19 लाख बच्चों को गर्मा गर्म भोजन परोसा जाएगा, जो कि शिक्षा विभाग के निगरानी में किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि कोविड-19 के कारण बीते 2 साल से बच्चों के मध्याह्न भोजन बंद थे, लेकिन अब सोमवार को चावल, मिश्रित दाल और हरी सब्जी, मंगलवार को जीरा चावल और सोयाबीन और आलू की सब्जी, बुधवार को हरी सब्जी युक्त खिचड़ी, चोखा और मौसमी फल, बृहस्पतिवार को चावल, मिश्रित दाल और हरी सब्जी, शुक्रवार को पुलाव, काबुली या लाल चने का छोला, हरा सलाद, अंडा, मौसमी फल और हरी सब्जी युक्त खिचड़ी, चोखा और मौसमी फल परोसे जाएंगे। शराबबंदी की सफलता पर NitishKumar को था संदेह। Bihar में शराबबंदी कहने को बीते कई सालों से लागू है, लेकिन जब मुख्यमंत्री NitishKumar ने खुद ही इस फैसले को लागू किया था तो उन्हें बिल्कुल भी यकीन नहीं था कि शराबबंदी कभी सफल हो पाएगी, जिसकी जानकारी उन्होंने खुद ही बीते दिन दी है। समाज सुधार अभियान के तहत रविवार को राजधानी patna स्थित बापू सभागार में पहुंचे मुख्यमंत्री NitishKumar ने कहा कि जब उन्होंने साल 2016 में शराबबंदी का निर्णय लिया था तब उन्हें भी संदेह था कि Bihar के शहरों के लोग ऐसे इसे मानेंगे या नहीं मानेंगे, लेकिन आज जिस तरह से शहरी क्षेत्र में लोग शराबबंदी का समर्थन कर रहे हैं, उससे उन्हें अपने निर्णय पर संतुष्टि है। Bihar में गाड़ी चलाने के लिए जल्द लगा ले यह डिवाइस, नहीं तो चुकाना होगा जुर्माना। Bihar में सड़क हादसों की संख्या और इससे जान गंवाने वालों की संख्या को कम करने के लिए सरकार लगातार प्रयास कर रही है। इसी के साथ Bihar में गाड़ी चलाने वालों के लिए सरकार ने भी एक खास डिवाइस को लगाने की नसीहत दे डाली है। इतना ही नहीं, खबरों की माने तो जांच अभियान भी इसको लेकर चलाया गया था। इसी दौरान पाया गया कि कई वाहनों में स्पीडी गवर्नर लगे होने के बावजूद वो काम नहीं कर रहा है, जबकि कई वाहन में स्पीड गवर्नर लगा ही नहीं था। ऐसे वाहन चालकों से जुर्माना लिया गया और सख्त निर्देश दिए गए हैं कि अविलंब स्पीड गवर्नर लगाया जाए। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने बताया है कि व्यावसायिक वाहनों में स्पीड गवर्नर होना अनिवार्य है, इससे सड़क दुर्घटना की संभावना भी कम हो जाती है। आपको बता दें कि ये अभियान फिलहाल जारी रहने वाला है। आज पेश होगा Bihar का बजट। आज Bihar का बजट पेश होने वाला है। हालांकि साल 2021-22 का Bihar का बजट 2,18,302 करोड़ रुपए था। उम्मीद है कि इस बार का बजट 2.40 लाख करोड़ रुपए हो सकता है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार कोविड-19 के कारण बजट सत्र 2022-23 में नेशनल हेल्थ मिशन को पिछले वित्त वर्ष की तुलना में 1100 करोड़ से ज्यादा की राशि मिलने की संभावना जताई गई है। Bihar बजट 2022-23 में पिछले वित्तीय वर्ष की अपेक्षा करीब 22,000 करोड़ से ज्यादा की बढ़ोतरी करने की उम्मीद है। आपको बता दें कि इस बार का बजट प्रदेश के आधारभूत ढांचा को और मजबूत करने के लिए सड़क, बिजली समेत अन्य इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ी परियोजनाओं के बारे में बजट में प्रावधान की संभावना है।
Bihar में मिले कोविड-19 के 60 से कम मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 59 मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या 320 पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में 1, अरवल में 3, बेगूसराय में 2, भोजपुर में 1, बक्सर में 1, दरभंगा में 1, गया में 3, गोपालगंज में 4, jehanabad में 1, madhepura में 2, madhubani में 1, nalanda में 4, patna में 9, purnea में 2, rohtas में 1, samastipur में 5, shiekhpura में 4, sheohar में 3, sitamarhi में 4, siwan में 2, vaishali में 2, west Champaran में 3 मामलों की पुष्टि हुई है। टीम इंडिया ने लगातार बनाया 12 जीत का वर्ल्ड रिकॉर्ड, श्रीलंका को किया क्लीन स्वीप। भारत ने इंग्लैंड को तीसरे और आखिरी T20 match में 6 विकेट से हराकर 3 मैच की सीरीज में क्लीन स्वीप कर लिया है। टीम इंडिया के सामने 147 रन का टारगेट था, जिसे टीम ने एकतरफा अंदाज में 19 गेंद पहले 4 विकेट खोकर हासिल कर लिया। 3 मैचों में 3 फिफ्टी लगाने वाले श्रेयस अय्यर 69 टॉप स्कोरर रहे। भारत के इस फॉर्मेट में ये लगातार 12वीं जीत है। जीत के साथ ही भारत ने अफगानिस्तान के वर्ल्ड रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है। T20 में लगातार सबसे ज्यादा मैच जीतने का वर्ल्ड रिकॉर्ड अफगानिस्तान के नाम पर दर्ज है। अफगान टीम ने 2018-19 में लगातार 12 मुकाबले जीते थे। 1.5 दशक में Bihar में बढ़ेगी युवाओं की संख्या। किसी भी देश और राज्य की आबादी में उम्र की संरचना का महत्वपूर्ण आयाम होता है। यही कारण है कि Bihar आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 की रिपोर्ट में आबादी में किस उम्र समूह में कितनी हिस्सेदारी है और आगे इसका क्या अनुमानित स्वरूप होने वाला है, इसका विस्तार से वर्णन हमेशा से किया जाता है। इसी कड़ी में Bihar के स्तर पर घटती प्रजनन दर और साल 2011 की जनगणना के आधार पर अनुमानित आबादी और उसमें किस उम्र समूह की कितनी हिस्सेदारी होगी, इसे विस्तार से दर्शाया गया है। रिपोर्ट को देखें तो साल 2036 तक Bihar में 15 से 59 साल की उम्र वालों की अनुमानित संख्या 9 करोड़ 18 लाख होगी। ये उस समय के Bihar के कुल अनुमानित आबादी 14 करोड़ 91 लाख का 61.4% होगा। rohtas के मांझरकुंड और धुआंकुंड में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। rohtas जिले के kaimur पहाड़ी पर स्थित मांझरकुंड और धुआंकुंड एक जलप्रपात या झरना है जो अपनी मनोरम प्रकृति सुंदरता के लिए जाना जाता है। पहाड़ से गिरते पानी को देखना एक अलग ही रोमांचक एहसास होता है और इसी को देखने और प्राकृतिक खूबसूरती का एहसास करने Bihar से ही नहीं बल्कि अन्य राज्यों से भी पर्यटक आते हैं। पर्वत पर काम नदी का पानी एक धारा बनाकर टेढ़े मेढ़े रास्तों से गुजरते हुए मांझरकुंड के जलप्रपात में इकट्ठा होता है। वहीं मांझरकुंड की कुछ दूरी पर 36.5 मीटर की ऊंचाई से गहरी घाटी में गिरने वाले पानी से उठते धुएं को लेकर उस स्थान को धुआं कुंड का नाम दिया गया है। CSBC Bihar constable परीक्षा में मोबाइल लेकर गया परीक्षार्थी हुआ निष्कासित। केंद्रीय चयन परिषद Bihar की तरफ से बीते दिन मद्य निषेध सिपाही परीक्षा का आयोजन करवाया गया था। इस दौरान एक ऐसे परीक्षार्थी को पकड़ा गया जो सभी की नजरों से बचकर मोबाइल लेकर परीक्षा देने पहुंच गया था। आपको बता दें, ये घटना टाउन हाई स्कूल में बने परीक्षा केंद्र पर हुई, जिसकी पुष्टि जिला शिक्षा पदाधिकारी सुमन शर्मा ने भी की है। उन्होंने बताया कि परीक्षार्थी को परीक्षा से निष्कासित कर दिया गया है। आपको बता दें कि मद्य निषेध सिपाही भर्ती में शामिल होने के लिए 5818 परीक्षार्थी को परीक्षा में शामिल होना था, लेकिन 4988 परीक्षार्थी ही परीक्षा में उपस्थित हुए और 830 से परीक्षार्थी ने परीक्षा छोड़ दी। हालांकि अभी जिलों में शांतिपूर्ण माहौल से परीक्षा संपन्न हो सका। राष्ट्रीय बॉल बैडमिंटन में Bihar की बालिका टीम पहुंची क्वार्टर फाइनल में। शनिवार को ही राष्ट्रीय बॉल बैडमिंटन खेल के लिए Bihar की बालिका टीम patna से रवाना हुई थी। वहीं बीते दिन जो जानकारी निकल करके सामने आई है उसके अनुसार राष्ट्रीय बॉल बैडमिंटन चैंपियनशिप के बालिका वर्ग के क्वार्टर फाइनल में Bihar की टीम पहुंच गई है। तमिलनाडु के डिंडीगुल में खेली जा रही 66वीं जूनियर राष्ट्रीय बॉल बैडमिंटन चैंपियनशिप के बालिका वर्ग के प्री क्वार्टर फाइनल मैच में Bihar ने मजबूत तेलंगाना को लगातार 2 सेट में हराया था और क्वार्टर में प्रवेश कर लिया। चैंपियनशिप के बालिका वर्ग के प्री क्वार्टर फाइनल मैच में Bihar की तरफ से कप्तान पूनम कुमारी, वंदना कुमारी, गीता कुमारी, काजल कुमारी, निधि कुमारी ने शानदार खेल का प्रदर्शन किया, जिसके बाद ही टीम की नजर अब जीत पर है। nalanda में टेक्सटाइल मिल की हुई शुरुआत। Bihar सरकार के उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन बीते लंबे समय से Bihar में उद्योग की स्थापना को लेकर काफी ज्यादा व्यस्त नजर आ रहे हैं। इसी कड़ी में अब तक वो कई उद्योग की स्थापना भी कर चुके हैं। वहीं बीते दिन वो nalanda पहुंचे, जहां उन्होंने टेक्सटाइल मिल का उद्घाटन किया। इस दौरान सांसद कौशलेंद्र कुमार भी वहां पर मौजूद रहे। उद्घाटन के बाद मंत्री शाहनवाज हुसैन ने कहा कि आज राज्य में उद्योग का जाल बिछा रहे हैं। एक ऐसा समय था जब ये लोग आने से भयभीत होते थे, लेकिन NitishKumar के नेतृत्व में यहाँ अमन और शांति स्थापित हुई है। Bihar में उद्योग धंधे को बढ़ावा देने के लिए पूरा पूरा प्रयास किया जा रहा है। वहीं उन्होंने कहा कि Bihar तेजी से तरक्की भी कर रहा है। मेदांता में भर्ती हुए जीतन राम मांझी। Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी की तबीयत बीते दिन काफी ज्यादा खराब होने की जानकारी निकल करके सामने आई, जिसके बाद ही उन्हें राजधानी patna के मेदांता अस्पताल में भर्ती करवाया गया था, जहां उन्हें आईसीयू में शिफ्ट किया गया। इसकी जानकारी हिंदुस्तान अवाम मोर्चा के प्रवक्ता डॉक्टर दानिश रिजवान ने दी। हालांकि उन्होंने इस दौरान सभी समर्थकों को बताया कि पूर्व मुख्यमंत्री को लेकर चिंता की जरूरत नहीं है, उनका स्वास्थ्य ठीक है और नियमित चेकअप के तौर पर डॉक्टर उनका उपचार और अन्य जांच कर रहे हैं। डॉक्टर दानिश रिजवान की माने तो मांझी चेकअप के लिए मेदांता गए हैं, उन्हें स्वास्थ्य को लेकर भ्रामक बातें कही जा रही हैं। उन्होंने शनिवार को भी अपनी जांच करवाई थी और रविवार को भी इसी क्रम में जांच के लिए वो गए हैं। munger में स्वच्छ होगी गंगा, घरों का गंदा पानी होगा रिसाइकल। बनारस, patna, भागलपुर के बाद अब munger के गंगा नदी भी साफ होने वाली है। इसको लेकर 3.5 अरब रुपए खर्च किए जाने की योजना सरकार ने बना ली है। केंद्र सरकार की तरफ से नमामि गंगे परियोजना के तहत सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट योजना पर काम शुरू हो गया है। राज्य सरकार की तरफ से जो जानकारी साझा की गई है उसके अनुसार चौखंडी के पास 30 MLD के इंटरमीडिएट पंपिंग स्टेशन का काम तेजी से किया जा रहा है। इस प्लांट में शहर के बड़े नाले और नालियों का पानी सीधा आएगा। यहां से साफ करने के बाद पानी गंगा नदी में आएगी। मैनहोल शहर के सभी घरों से जोड़े जाएंगे। साथ ही घरों के दूषित पानी पंपिंग स्टेशन में पहुंचकर रिसाइकल होंगे। फाइनल रिसाइकलिंग कर उसे फसलों की सिंचाई के काम में इसका इस्तेमाल होगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि गंगा नदी को स्वच्छ बनाने के लिए मुख्य केंद्र शहर का गंदा पानी नदी में जाने से रोकना है।
इस रूट पर ट्रेन पर लटक कर नहीं करेंगे यात्री यात्रा। यात्रीगण कृपया ध्यान दें। munger khagaria Begusarai रेल सेक्शन पर चल रहे ट्रेनों में आए दिन आपको भी भीड़ जरूर देखने को मिलती होगी। आलम तो कुछ यूं होता है कि कोचों में बैठने के लिए यात्रियों को जगह नहीं मिलती। यात्री गेट पर ही पायदान पर लटक कर सफर पूरा करते हैं। हर दिन ट्रेन से गिरने की संभावना भी इसी दौरान बनी रहती है। यही कारण है कि अब रेलवे की तरफ से एक महत्वपूर्ण जानकारी साझा की गई है, जिसके तहत यात्रियों की मांग को देखते हुए मेमू का परिचालन शुरू करने की योजना बनाई जा रही है। उम्मीद है कि इसके परिचालन शुरू होने से इसकी समस्या खुद ब खुद समाप्त हो जाएगी। डेमू कोच की जगह मेमू रैक चलने से सीटों की संख्या बढ़ जाएगी। मेमू रैक में 12 से 14 कोच होते हैं। मेमू का परिचालन होने से सीटों की संख्या में इजाफा होने की पूरी पूरी उम्मीद है। मुख्यमंत्री NitishKumar जल्द ही मिलेंगे संघर्ष के दिनों के साथियों से। Bihar के मुखिया NitishKumar उन सभी कार्यकर्ताओं से सामूहिक और व्यक्तिगत रूप से मुलाकात करने वाले हैं जो उनके संघर्ष के दिनों में उनके साथ थे। ये मुलाकात 12 मार्च से 7 अप्रैल तक जारी रहने वाली है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री NitishKumar और उन सभी से मुलाकात करने वाले हैं जो जनता दल से अलग होकर समता पार्टी की स्थापना के समय में साथ में थे। जदयू के एक स्थानीय नेता ने इस बात की जानकारी दी है, जिसके तहत उन्होंने बताया है कि जिला जनता दल यूनाइटेड के बिहार शरीफ कार्यालय में सीएम के कार्यक्रम की तैयारी के लिए बैठक बुलाई गई है। सीएम बनने के बाद बहुत सारे कार्यकर्ता की उनसे मुलाकात नहीं हो पाती, जिससे दूरी बढ़ती जा रही थी। इस इकाई को सीएम पाटने की अब कोशिश करने वाले हैं। शिवानंद तिवारी ने NitishKumar पर साधा निशाना। Bihar में शराबबंदी के मुद्दे को लेकर जहां मुख्यमंत्री NitishKumar इसे सख्ती से लागू करवाने में लगे हुए हैं, वहीं दूसरी तरफ विपक्ष की तरफ से लगातार सीएम नीतीश के इस फैसले का विरोध जरूर हो रहा है। इसी कड़ी में बीते दिन राजद के वरिष्ठ नेता शिवानंद तिवारी ने एक बार फिर से मुख्यमंत्री NitishKumar पर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि शराबबंदी को लेकर NitishKumar पर जुनून सवार है। 16-17 वर्षों के अपने शासनकाल में किसी भी मुद्दे को लेकर NitishKumar में ऐसा जुनून नहीं दिखाई दिया। अभी जो उनका समाज सुधार अभियान चल रहा है, ये उनका व्यक्तिगत या दलीय अभियान नहीं है, बल्कि ये पूरी तरह सरकारी अभियान है। चिराग पासवान ने चाचा को लिया आड़े हाथ। लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान आए दिन अपने चाचा पशुपति पारस के खिलाफ बयानबाजी जारी करते रहते हैं। इसी कड़ी में बीते दिन एक बार फिर से उन्होंने अपने चाचा पशुपति पारस को आड़े हाथों लिया, जिसके तहत मीडिया से बातचीत के दौरान चिराग पासवान ने कहा कि इतनी जल्दी जल्दी भगवान बदलने से भगवान पर से भरोसा उठ जाता है। दरअसल चिराग पासवान पशुपति पारस के उस बयान का जिक्र कर रहे थे जिसमें उन्होंने हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपना भगवान बताया था। वहीं उनकी आलोचना करते हुए चिराग ने आगे अपने बयान को जारी रखते हुए कहा कि इसके पहले मेरे पिता रामविलास पासवान भी उनके भगवान थे, अब चाचा ने अपना भगवान बदल लिया है। वहीं एनडीए के साथ रहने के सवाल पर उन्होंने कहा कि जो परिवार के साथ नहीं रहा उसके वादे का कुछ नहीं कहा जा सकता।
अपने पिता के लिए तेज प्रताप यादव ने फूका आंदोलन का बिगुल। लालू प्रसाद यादव को डोरांडा कोषागार मामले में सजा दिए जाने के बाद से ही तेज प्रताप यादव ने साफ तौर पर ऐलान कर दिया था कि वो जल्द ही अपने पिता को इंसाफ दिलाने के लिए आंदोलन करेंगे, जिसकी शुरुआत तेज प्रताप यादव ने बीते दिन से कर दी है, जिसके तहत ही तेज प्रताप ने रविवार को 1:30 बजे अपने सरकारी आवास से न्याय यात्रा निकाली। इस दौरान तेज प्रताप यादव का कहना था कि सरकार का विरोध करने वालों को मुकदमों में फंसाया जा रहा है। लालू प्रसाद को फंसाने के विरोध में जनशक्ति परिषद की न्याय यात्रा 27 फरवरी से शुरू हो गई है। बता दें कि छात्र जनशक्ति परिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष तेज प्रताप ही है। इस न्याय यात्रा को patna से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। इस यात्रा के तहत एक रथ पूरे राज्य में घूमेगा। मन की बात में प्रधानमंत्री मोदी ने धरोहर को वापस लाने की कही बात। बीते रविवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फरवरी महीने के आखिरी मन की बात कार्यक्रम का संबोधन किया। इस दौरान उन्होंने कई बातों का जिक्र किया, साथ ही साथ Bihar का भी जिक्र उन्होंने किया। दरअसल बीते दिन किए गए मन की बात संबोधन में उन्होंने कहा कि चोरी करके ले जाई गई 200 से अधिक बहुमूल्य प्रतिमाओं और धरोहर को पिछले 7 सालों में विभिन्न देशों से वापस लाया गया है और ये सफलता भारत के प्रति बदल रहे वैश्विक नजरिए का एक उदाहरण है। साल 2013 तक करीब करीब 13 प्रतिमाएं भारत आई थी, लेकिन पिछले 7 सालों में 200 से ज्यादा बहुमूल्य प्रतिमाओं को भारत सफलता के साथ वापस ला चुका है। उन्होंने कहा कि तमिलनाडु के वेल्लूर से चोरी हुई 600 से 700 साल पुरानी भगवान अजयनेयर की मूर्ति इसी महीने ऑस्ट्रेलिया से प्राप्त हुई है। इसी प्रकार Bihar के गया के एक मंदिर से चोरी हुई अवलोकितेश्वर पद्मापाणी की 1000 साल से भी ज्यादा पुरानी मूर्ति इटली से लाई गई है। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। गोवा से पहला ईसाई मिशनरी 1580 में अकबर के दरबार फतेहपुर सीकरी आया। मुगल बादशाह बहादुर शाह प्रथम की 1712 में लाहौर में मृत्यु हुई। भारतीय वैज्ञानिक सीवी रमन ने 1928 में रमन प्रभाव का आविष्कार किया, जिसके लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया और इसी दिन को हर साल राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। कोलकाता का हावड़ा पुल 1943 में शुरू हुआ। ब्रिटेन और भारत के बीच 1992 में आतंकवाद के विरुद्ध सहयोग के समझौते पर हस्ताक्षर हुआ। स्वतंत्रता सेनानी लाला लाजपत राय का 1865 में जन्म। भारतीय हिंदी सिनेमा के प्रसिद्ध संगीतकार और गायक रविंद्र जैन का 1944 में जन्म हुआ। जवाहरलाल नेहरू की पत्नी कमला नेहरू का 1936 में स्विट्जरलैंड में निधन हुआ। भारत के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद का 1963 में आज ही के दिन निधन हुआ था। आलिया भट्ट की फिल्म ने 2 दिन में कमा लिए 23 crore. Alia Bhatt starrer film Gangubai Kathiawadi box office पर धमाकेदार बिजनेस कर रही है। संजय लीला भंसाली के निर्देशन में बनी इस फिल्म को लेकर काफी विवाद हुआ था, लेकिन आखिरकार फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज कर दी गई। इसकी कमाई के आंकड़े ट्रेड एनालिस्ट तरन आदर्श ने अपने वेरीफाइड ट्विटर हैंडल पर रिलीज किए हैं। महज 2 ही दिन में फिल्म की कमाई 23 करोड़ 82 लाख रुपए की हो चुकी है। तरन आदर्श ने फिल्म की कमाई के आंकड़े जारी करते हुए लिखा, गंगूबाई काठियावाड़ी की कमाई में दूसरे दिन गजब की तेजी देखने को मिली। टियर 2 सिटी जो कि पिछले दिन पहले दिन की कमाई के मामले में खास खेल नहीं दिखा सके थे, दूसरे दिन उन्होंने भी पार्टी को ज्वाइन किया है।
व्हाट्सएप कॉल से जुड़ना हो जाएगा बेहद आसान। Social media messaging platform WhatsApp user experience को बढ़ाने के लिए लगातार ऐप पर अपडेट लाता रहता है। अब एक नए डेवलपमेंट में व्हाट्सएप कथित तौर पर एक नए फीचर की टेस्टिंग कर रहा है, जो यूजर को मैसेजिंग ऐप पर कॉल में शामिल होने के लिए लिंक बनाने की अनुमति देगा। इससे प्लेटफॉर्म पर कॉल ज्वाइन करने में आसानी होगी। इससे पहले व्हाट्सएप ने एक अपडेट जारी किया था जो यूजर को कॉल में शामिल होने की इजाजत देता था, भले ही यह पहले ही शुरू हो गया हो। नए अपडेट के साथ होस्ट व्हाट्सएप कॉल पर अन्य कॉन्टैक्ट्स को इन्वाइट करने के लिए भी लिंक बनाने में सक्षम होगा। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है रामनवमी मांझी, रोहित कुमार सिंह, गीतांजलि प्रभाकर, अजय कुमार केसरी, नंदलाल कुमार, ललन कुमार, संजीव कुमार, सुमित सिंह, परवेज वारसी, चंद्र पासवान, जय मंगल बख्शी। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। जिन भी यूजर का सही जवाब हमारे पास आएगा हम उनका नाम लेने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं सवाल की ओर। हालांकि सवाल की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप क्रिकेट प्रेमी हैं और क्रिकेट से जुड़ी खबरों से रूबरू होना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल चक दे क्रिकेट को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। अब चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। तो आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार बिहार सरकार की तरफ से शराबबंदी कानून को सफल बनाए जाने को लेकर की जा रही सख्ती से बिहार में शराबबंदी सफल हो पाएगी या नहीं, अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।